इन दिनों अमारे इस इलाके में तो भगोरिया की तैयारिया चल रही होगी चल रही है ना मैं आप सब को भगोरिया की बहुत बहुत शुब कामनाए देता हूँ साथियों भगोरिया से पहले मुझे आप सब के बीच आकर धेर सारी सौगात विकास की योजनाएं आपके चर्णों में सुप्रुत करने का भी सौभाग्य मिला है कुछ देर पहले मैंने जाबवा, खरगोन, खंडवा, बड़वानी, धार, अली राजपूर समेट पूरे एमपी के लिए हजारों करोर रुपिये की योजनाओं का लोकारपन भी किया है जाबवा के किसानों के गाउं भी सम्रुद्ध हो, इसके लिए आज आदर्ष ग्राम योजना की विकास रासी भी जारी हुई है इस छेत्र की कनेक्टिविटी को बहतर करने के लिए आज मध्यप्रदेश में कई बड़ी रेल परियोजनाओं को भी शुरू किया गया है आज से रट्लाम और मेग नगर रेल वे स्टेशन को आदुनिक बनाने का काम भी शुरू हो रहा है जनस जाती है समाज की मेरी करीब दो लाग बहनों बेटियों के खातों में पंदरा सो पंदरा सो रुपिये भी आज बेजे गए हैं एक साथ विकास के इतने सारे काम ये बता रहे हैं मद्ध प्रदेश में फिर से एक बार मनाई हुई ये डबल इंजिन की सरकार डबल तेजी से काम कर रही है विकास के इस महा अभियान का सरे मद्ध प्रदेश की जनता को जाता है मैं आप सब को इसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों यहां आपके बीच आने से पहले मैंने देखा कि मेरी स्यात्रा को लेकर खूप चर्चाएं भी हो रही है भांती भांती की बाते लिखी जा रही है बांती भांती की बाते बोली जा रही है कुछ लोग कह रहे हैं कि मोदी मध्य प्रदेश में जाबुआ से लोग सभा की लड़ाई का आगाज करेगा मैं बताना चाहता हूँ कि मोदी लोग सभा चुनाव के प्रचार के लिए नहीं आया है मोदी तो सेवक के तौर पर इश्वर रुपी एमपी की जनता जदाधन का आभार मानने आया है मध्य प्रदेश में विदान सभा के नतीजों से आप पहले ही बता चुके हैं लोग सभा के लिए आपका मूड क्या रहने वाला है एमपी ने ये भी बता दिया है कि भाजपा सरकार की डबल इंजिन सरकारों के प्रती जन समर्थन लगातार बढ़ रहा है इसलिए इस बार विपक्ष के बड़े बड़े नेता पहले से ही नेता विपक्ष में बोलने लगे हैं समसद में बोलने लगे हैं चोबीस में चार सो पार चोबीस में चोबीस में फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार लेकिन इसके पहले मद्य बिजेश की जनता ने विधान सबा चुनाव में जो हमें भारी जन समर्थन किया है हमारे इतने सारे साथियों को विजयी बनाया है आपने हमारे पर जो विश्वास रखा है न मैं आज फिर एक बार गारंटी देता हूँ कि इस विश्वास के अनुरूप हम दिन रात आपके लिए काम करेंगे साथियों कुछ दिन पहले जब विपक्ष मैं से आवाज आई 400 पार तो फिर मैंने कहां देखो भाई एंडिये की 400 पार की बात तो मैं भी सुन रहा हूं कि अकेला बीजेपी अकेला कमल का निशान तीन सो सत्तर पार करेगा तीन सो सत्तर पंगर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए तीन सो सत्तर से जगजा सीट आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए लिए लाओगे कैसे मैं आपको एक जड़ी बिट्टी देता हूं दे दू मैं publicly जड़ी बिट्टी दे रहा हूं देखिए आपको बत आज से यहां से जा करके एक ही काम करना है ज़्यादा ने एक ही काम क्या काम करना है पिछले तीन चुनाव में आपके हाँ पोलिंग बुथ में क्या रिजल्ट आया था वो निकालो पोलिंग बुथ में कमल पर कितने वोट पड़े थे उसका हिसाम निकालो निकालोगे तीन चुनाव का निकालोगे फिर उसमें जीस समय सबसे जाजा वोट मिले है उसको ज़रा लिख लो कि इस पॉलिंग बुथ में पिछले चुलाओं में तीन में ये सबसे ज़्यादा वोट मिले थे लिख लोगे? ज़रा जवाब दीजिये लिख लोगे? फिर आप तै करना कि आप जो ज़्यादा से ज़्यादा वोट बुथ में मिले थे उसमें इस बार तीन सो सत्तर नए वोट जुड़ने चाहिए करेंगे? यानि आपके पॉलिंग बुथ में जितने वोट ज़्यादा पहले मिले थे उसमें इस बार महनत करके तीन सो तक बनाएंगे सरकार के काम उसको बताएंगे उसने कौन कौनची योजना का लाब उसके घड़ तक पहुंचा है. ये बताएंगे उसको और जिसको अभी पहुंचा नहीं है उसको विश्वाध देंगे कि पुदी जी फिल से आ करके काम पूरा करेंगे बताओगे अब एक पोलिंग बूथ में अगर आप नए तीन सो सित्तर वोट 370 तीन सो सत्तर वोट अपने गुजराती में त्राणू सो सित्तर कहिये ने हाँ तीन सो सत्तर वोट अतिरिक्त होने चाहिए अगर ये मेरे हर बूत में हो गया तो तिन सो सत्तर पार पक्का करेंगे साथियों विपस के लोगों को जमीनी हकीकत का ये आइना मध्य प्रदेश ने पिछले चुनाव में जनता का मिजाज क्या है वो दिखा दिया है मध्य प्रदेश को मोका मिला इसलिए दिखा दिया लेकिन ऐसा ही मिजाज हिंदुस्तान के कौने कौने में है मैं अभी दक्षिन में गया था राम मंदीर को लेकर के मेरा एक अनुस्तान चलता था और मैंने वहाँ जो भाव देखा माताए बहने बुजूर बच्चे नवजवान मेरा कारगम नहीं था पबलिक का मैं तो अपना पूजा पाठ के लिए गया था लेकिन हजारों हजारों की तादाद में मुझे आशिरवाद ने निकली आ रहे थे मैंने देश की ताकत को, देश के आशिरवाद की ताकत को, माता और बहनों के आशिरवाद की ताकत को अनुभव किया है मैं कलपना नहीं कर सकता हूँ कि आपके इस सेवक को आप इतना प्यार करते हैं इतना आशिरवाद देते हैं साइद कितने जन्मों का पुन्य होगा तब जाकर के मुझे आपके आशिरवाद प्राप्त करने का अवसर आता है मेरे प्यारे जनजात ये समाज के भाई यो बेनो तेईस में कॉंग्रेस की छुट्टी हुई थी विदान सभा चुनाव में चोबिस में पूरा सफाया होना तय है साथ यो डबल इंजिन की सरकार कैसे काम करती है मध्यप्रदेश एक उत्तम उधारा आज पूरे देश के सामड़े है बीते वर्षों में मध्यप्रदेश ने दो अलग अलग दोर देखे हैं एक डबल इंजिन सरकार का ये दोर और दूसरा कॉंग्रेस के जमाने का काला काल कम उम्र के युवाओं को शायद याद भी नहीं होगा कि आज विकास के रास्ते पर तेजी से दोड रहा मध्यप्रदेश भाजपा सरकार आने से पहले देश के सबसे बिमारू राज्यों में गिना जाता था मध्यप्रदेश को बिमारू बनाने के पीछे सबसे बड़ी वज़ती गाउं गरीब और आदिवासी इलाकों को लेकर कॉंग्रेस का नफरत भरा रवय्या नफरत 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 इन लोगों ने न कभी आदिवासी समाज के विकास की चिंता की न उसके सम्मान के बारे में सोचा इनके लिए तो जन जातिय लोगों का मतलब केवल कुछ भोट होता था सिरफ भोट होता था इन्हें गाव गरीब पिछणा की याद तब आती थी जब चुनाव की गोशना होती थी साथियों ये अटल बिहारी बाजपाई की बीजेपी सरकार थी जिसने पहली बार आदिवासी हितों के लिए नया मंत्राले बनाया अलग मंत्राले बनाया अलग बजेट निकाना और आदिवासी इलाकों का विकास आदिवासी लोगों का विकास आदिवासी बेटे बेटियों के बविश्य के लिए पूरी व्यवस्ता यह हमारी बीजेपी की सरकार है जिसने वन उपज पर एमेसपी में रिकॉर्ड गुर्दी की यह बीजेपी की सरकार है जिसने एमेसपी के दायरे में वन उपज की संख्या को करीब बस से बढ़ाकर नब्बे के आसपास पहुँचा दिया यह बीजेपी की सरकार है जिसने देश के आदिवासी लाकों में वन धन केंदर खोले हैं ताकि आधिवासी उत्पादों को नए हाट नए बाजार मिले भाई और बेनों हमारे लिए जन जातिय समाज बोट बैंक नहीं है हमारे लिए तो जन जातिय समाज हमारे देश का गवरव है हमारे देश के उजवल भविश्य की गारंटी यह मेरा जन जातिय समाज है आपका सम्मान भी और आपका विकास भी ये मोदी की गारंटी है आपके सपने आपके बच्चों के सपने नवजवानों के सपने ये मोदी का संकल्प है इसलिए भगवान बिर्वसा मुंडा की जेंती को जन जातिये गवरों दिवस के तौर पर बनाने का फैस्कला मोदी सरकार ने किया तंकिया मामा के बलिदान को याद कर आज बलिदान दिवस बनाया जाता है उनी के नाम पर आज मैं युवाओं के लिए क्रांती सूर्य तंट्या भील विश्व विद्याले की गोशना कर रहा हूँ आज और भी एक महत्वपुन दिवस है आज तिलक माजी हमारे तिलका माजी जी हमारे आदिवासी समाज का गवरव उन्होंने बिहार के भागलपूर में अंग्रेज 1784 में 1784 में एन 1857 से भी पहले हमारे तिलक माजी जी ने भागलपूर के कभिशान किलिन लेंड को तीर मार करके मार दिया था अंग्रेज को आज ऐसे वीर पुरुष की जन्मजैन्ती भी है जब मेरा आदिवासी समाज मेरे सामने बैठाए आज जो कारकमों की हरतना हुई उसके कारण अब जाबुआ रतलाम खरगोन धार और आजपास के युवाओं को आदिवासी बच्चों को उच्च सिक्षा के लिए न गुजरात जाना पड़ेगा न इंदोर उज्जेन के चक्कर काटने पड़ेगे साथियों गुजरात में मैंने देखा था कि आदिवासी पट्टों में स्कूलों की कमी के कारण बच्चों को स्कूल जाने के लिए कई किलोमिटर चलना पड़ता था मैं मुख्यमंत्री बना तो इन पट्टों में मैंने स्कूल खुलवाए मैं आपके बाजू में यहने पता ही नहीं चलता कि मंत्य प्रदेश है के कुजरात है यहां के गाउं गाउं जाता था बिच्चा मांगता था और गरगर जाके कहता था कि मुझे बिच्चा में वादा दो वचन दो कि आप अपनी बेटी को पढ़ाओगे मैं मुख्यमंत्री था 13, 14, 15 जून 40, 45 दिगरी तापमान रहता था चारो तरब गरम हवाय चलती थी तब मैं जाववा के बगल में दाहूत के जंगलों में छोटे-छोटे गाउं में जा करके बेटियों को उंगली पकड़ करके स्कूल ले जाने कर काम करता था अब आववासी बच्चों के लिए मैं देश भर में एक लव्य आववासी स्कूल खुलवा रहा हूं रेसिडेंशल स्कूल कॉंगरेस ने इतने वर्षों में इतने साल उंको काम करने का अवसर मिला था सिरफ सो एक लव्य स्कूल खोले थे वो भी वहां जहां उनके बड़े-बड़े बाबु बैटे थे जबकि भाजपा की सरकार ने अपने दस साल में ही इससे चार गाना गुना जादा एक लव्य स्कूल खोल दिये हैं एक भी आदिवासी बच्चा सुच्छा के अभावों में पीछे रह जाए ये मोदी को मंजूर नहीं है साथियों हमारा आदिवासी समाच हजारों वर्सों से बन संपदा से अपनी रोजी-्रोटी चलाता है कॉंग्रेस के समय आदिवासीयों के उस अधिकार पर कानूनी पहरे लगा दिये गए थे बन संपदा कानून में बदलाव करके अमारी सरकार द्वारा आदिवासी समाच को बन भूमी से जुड़े अधिकार लोटाए गए है इतने वर्षों से आदिवासी परिवारों में सिकल सेल एनीमिया हर वर्ष सेंकड़ लोगों की जान ले रही थी केंद्रों और राज्यों में दोनों जगा कॉंगरेस ने इतने वर्ष सरकार चलाई लेकिन उन्होंने और समय मृत्यू को प्राप्त होते जन जातिय युवाओं की बच्चों की चिंता नहीं की उन्हें पता था कि भोले बाले आदिवासी लोग बिमारी के लिए उनकी सरकार को जिम्मेदार नहीं मानेंगे यह चुनाव का मुद्दा नहीं होता था लेकिन साथियों हमारे लिए वोट नहीं आपकी जिन्दगी माईने रखती है हमने वोट बेंक के लिए नहीं आदिवासी समाज के स्वाथ के लिए सीकल सेल एनीमिया के खिलाब अभियान शुरू किया है यह कॉंग्रेस और हमारी नियत में फर्क बताता है यह नियत का फर्क ही है कि आज हमारा आदिवासी समाज सम्मान के साथ विकास की दोड़ में आगे बढ़ रहा है यह नियत का ही फर्क है कि हमने मद्द प्रदेश को बीमारू राज्य से विकास सिल राज्य बना दिया है साथियों आज स्वामित्व योजना के माध्यम से लोगों को उनकी जमीन के कांगजाद दिये जा रहे हैं कुछ देर पहले हाँ भी एक लाग पचत्तर हजार लोगों को स्वामित्व अधिकार पत्र दिये गए हैं यह अधिकार पत्र नहीं यह आपके जिन्दगी में सुरक्षा पत्र भी है यह सिक्यूरिटी की गारंटी का परचा है वो सुरक्षा पत्र जिनसे हमारे परिवारों को भूमी विवादों से सुरक्षा मिलती है वो सुरक्षा पत्र जो हमारे परिवारों को सुध खोरों के कर्ज से सुरक्षा देते है आप पहले के उस्तिती की परिकल्पना करिए जब किसी व्यक्ति को अपनी ही संपत्ति के किसी विवाद के लिए कोड के चक्कर काटने पड़ते थी दोदो फीडी कोड के चक्कर काटने में ही पूरी हो जाती थी जब किसी लोन के लिए सुध खोरों से मिन्नत करने पड़ती थी जब पढ़ाई के लिए किसान को जमीन बेचने पड़ती थी आज एक स्वामित्व योजना मेरे देश के गाउं गरीब को इन सब मुश्किलों से बचाती है साथ क्यों आज जो सबसे बंचित है सबसे पिछड़ा है हमारी सरकार में वो सबसे पहली प्राथमिकता है समाज में जो सबसे आखरी वर्ग होता था हमने विकास में उसे सबसे पहला दरजा दिया बेटा तुम्हारा हाथ जुख जाया दर्थ करेगा बहुत बहुत तुन्हें किया मिल गया मुझे बिटा मिल गया मिल गया तेरा प्यार तेरा प्यार अब तेरा हाथ दर्थ कर गया बिटा अब हाथ निचे करो मुझे मिल गया जाबास समच्दार हो जो सबसे गरीब थे आज सबसे पहले सरकार उनके लिए योजनाए बनाती है सबसे आखरी गाव सबसे आखरी वर्ग ये कौन लोग थे इन में से जादा तर हमारे बलीत आदिवासी पिछडा ऐसे वंचित समाज के लोग थे इसलिए सबसे पिछडे जन जातिये समुओं के लिए हमने पी-एम जन्मन योजना शुरू किए जो जन जातिये समाज अब तक विकास की मुख्यदारा से कटा हुआ था जन्मन योजना के तहट उनका तेज विकास शुरू किया गया है इसका लाप यहां इस खेत्र की बहरा भारिया और सहरिया जैसे जन जातिये समुओं को होने वाला है मद्द प्रदेश के आदिवासी बहुल जीलों में हजारों करोड रुपिये के कारिय पी-म जन्मन योजना के तहट कराए जा रहे हैं प्रदान मंत्री आदी आदर सग्राम योजना के जरिये जववा के भी साड़े पांच सो गावों में विकास के काम हो रहे हैं भाई और बैनों हमारी सरकार एंपी में आदुनिक इंफ्रास्टेक्टर पर भी उतना ही ध्यान दे रही है कॉंग्रेस सरकार के दस वर्षों में एंपी को रेलिवे के विकास के लिए जितना पैसा मिला आज हम उसे 24 गुना जादा पैसा एंपी के लिए बेज रहे हैं 24 गुना जादा आज भी मैंने करीब साड़े तीन हजार करोड रुपिय की रेल परियोजनाओं का लोकारपण किया है साड़े तीन हजार करोड रुपिय की लागत के नेशनल हाइवेज का भी आज लोकारपण हुआ है आप सोचिए आज एक एक सेक्टर में एंपी के विकास के लिए हम इतना जादा पैसा भेज रहे हैं वो कौन से इलाके थे जहां रेल की, सड़क की, बिजली की, रोजगार की सुविदाएं नहीं पहुँचती थी इन में से अधिकांस, जन जातियां और ग्रामिण इलाके ही थे क्योंकि कॉंग्रेस को आपके गाउं की नहीं उनको तो अपने महलों की चिंता थी कॉंग्रेस ने इन इलाकों की जो उपेक्षा किये उनके बनाए गड़े भरने के लिए आज हम पूरी महनत से काम कर रहे हैं इसलिए कॉंग्रेस के लोकल नेता भी अपने आला कमान से कहने लगे हैं कि हम मोदी के खिलाप वोट मांगने जाएं तो किस मुह से जाएं उन बेचारों की मुसीबत तो है जो नेता अब पार्टी में थोड़े बहुत बचे हैं उनमें भी कोई अब जिम्मेदारी उठाना नहीं चाहता है सुना है कि इन दिनों करेगी साथियों कि जब यह सत्ता में रहते हैं तब लूटते हैं जब सत्ता से बहार जाते हैं तो लोगों को लड़वाते हैं यानि लूट और फूट यही कॉंग्रेस की अक्सिजन है इनको बंद करते ही कॉंग्रेस पार्टी का सियासी दम तूटने लग जाता है ज़्यादा तर राज्यों में सरकार से बेदखल करके जनता जनारदन ने इनकी लूट के रास्ते बंद कर दिये हैं अब यह वापस कुर्शी पाने के लिए जाती के नाम पर बाशा के नाम पर इलाके के नाम पर तूट करवाने में फूट करवाने में लगे हुए हैं लेकिन देश इनकी हरकते देख रहा है देश इनके मनसुबे सबल नहीं होने देगा साथ क्यों कॉंग्रेस के भीतर आदिवासी समाज के लिए नफरत कूट कूट करके भरी पड़ी है ये लोग आदिवासी समाज के वोट मांगने तो आपके पास आते हैं लेकिन जब आदिवासी समाज से पहली बार एक महिला राष्ट पती का चुनाव लड़ती है तो कॉंग्रेस उन्हें रोकने के लिए उन्हें हराने के लिए दिवार बनकर खड़ी हो जाती है देश को कॉंग्रेस की वो कर्तूत याद है चुनाव आने पर ये लोग बड़ी-बड़ी गोशनाए तो करते हैं लेकिन मोदी जब हर गरीब के लिए दलीद पिछड़ा आदिवासी के लिए पक्के घर बनवाता है तो ये मोदी को गालिया देते हैं मद्यप्रदेश में डबल इंजिन सरकार ने करीब 45 लाग परिवारों को पक्का घर दिया है 65 लाग से ज्यादा परिवारों को पानी के लिए नल के कनेक्शन मिले हैं बीच में जितने दिन इनकी सरकार रही इन्होंने गरीबों तक ये लाग पहुंचाने से रोकने के लिए हर संभव कोशिश की थी MP के लोग उनके वो पाप भूले नहीं है तालवाडा बांध परियोजरा के पूरा होने के बाद जाबवा रतलाम और धार के हजारों गावों को पानी पहुंचेगा इन कामों के लिए इस छेत्र के लोगों को यहां के मेरे आदिवासी भाई बैनों को इन कामों के लिए दसकों तक इंतजार करना पड़ा लोग ये बाते भूलते नहीं हैं कॉंग्रेस के लोग समझ लें ये मेरे आदिवासी भाई बैन समय आने पर हिसाब चुकता कर देते और पक्का चुकता करते हैं जंता ने कॉंग्रेस को जो जवाब अब तक दिया है वो तो भी ब्याज का जवाब है कॉंग्रेस का पूरा हिसाब तो अभी बाती है था थियो डबल इंजिन सरकार की महनत से M.P.A. के हमारे M.P. के युवाओं की किसानों की महिलाओं की अपनी एक पहचान बन रही है यहां की पिथोरा पेंटिंग गलसन माला बाग बाग प्रिंट साडी सूट और जैकेट इन सब के लिए बड़ा बाजार तयार होने लगा है मुझे पता चला है कि यहां की बहनों ने स्वयम सहायता समू बनाकर शहद, पापवड, आचार और स्रीयन्द का अपना ब्रांड भी शुरू किया है सब जगह यहां के उत्पादों को खूब पसंद किया जा रहा है इस बजेट में हमारी सरकार ने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड लगपती दीदा बनाने का लक्ष है मेरा गावों में स्वयम सहायता समू में काम करने वाली तीन करोड दीदी लगपती दीदी बनेगी यह मोदी की गारंटी है लगपती दीदी अभ्यान का बहुत बड़ा फाइदा महिला स्वयम सहायता समू की बेनों को भी हो रहा है केंदर सरकार नमो ड्रोन दीदी अभ्यान के तहत देश के पंदरा हजार स्वयम सहायता समू को आधुनिक ड्रोन भी देने जा रही है बहुत ही जल्द नमो ड्रोन दीदी जाबुआ में भी क्रिशी क्रांती करती हुई दिखाई देने लगेई साथियों आदिवासी शिल्प, कला और उपादों की तो अब देश और दुनिया में पहचान बन गई है आदिवासी समाच के परमपारिक हुनर को, रोजगार के अवसरों को बदलने के लिए हमने जो प्रयास किये हैं, उनके परणाम भी आने लगे है आदिवासी कलाव और उत्पादों के लिए दिल्ली में इन दिनों आदि महोचव भी चल रहा है आदि महोचव में पूरे देश और दुनिया से लोग आते हैं जिस समाज को पिछली सरकारों ने पिछड़ा बता कर जंगल तक सिमित कर दिया था आज उसका गवरव पुरा विश्व जान रहा है मुझे विश्वास है आप सब के असिरवात से ये मध्य प्रदेश के विकास की जो संकल्प यात्रा शुरू ही है वो और गती से आगे बढ़ेगी आप सब इतनी बड़ी संख्या में आए अर आज पुरे देश में आदिवासिक शेत्रों में लोग टीवी के माध्यम से स्थानी ये लोगी खट्टे हो करके इस कारकम में हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो लोग दूर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनके साथ और जो इतनी बड़ी तादाद में आये हैं उन सब का मैं रदय से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की आवाज हिंदुस्तान के हर कौने में पहुंच सकती है आपकी तो भारत माता की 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 भारत बहुत धन्यवाद